प्यारे विद्यार्थियों नमस्कार, एक बार फिर से नई एजुकेशनल वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों अगर आप भी BSTC 2021 की तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि दोस्तों BSTC में जो है 30 नंबर के क्वेश्चन है हिंदी ग्रामर से रिलेटेड पूछे जाते हैं, जो कि 150 नंबर के होते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं BSTC 2021 के लिए हिंदी ग्रामर के 30 महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर आया हूँ। दोस्तों ये सभी प्रश्न जो हैं पिछले एग्जामों में पूछे गए हैं। आप BSTC के जितने भी एग्जाम हुए हैं पिछले, उन सभी की जो है पेपर आप उठा के देख ले, उसमें ये क्वेश्चन पूछे गए हैं, उन्हीं की मैंने ये वीडियो बनाई है, क्योंकि बार बार रिपीट होने वाले ये क्वेश्चन है। दोस्तों वीडियो को एंड तक वॉच करना है, क्योंकि एक एक क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट होने वाला है। पहला क्वेश्चन है अग्नि का समानार्थी है, यानी कि अग्नि का समानार्थी है। दोस्तों अगर आपने ग्रामर अच्छे से पढ़ी होगी तो इनके क्वेश्चन आपको बहुत ईजी लगेंगे। पहला ऑप्शन है पाहन, दूसरा है पादप, तीसरा है पावक, चौथा है पावन। तो दोस्तों अग्नि का जो समानार्थी है वो तीसरा ऑप्शन सी आपका राइट हो जाएगा, पावक। अग्नि का जो समानार्थी है वो पावक हो जाएगा। दूसरा प्रश्न है नीचे दिए गए शब्दों में क्रिया शब्द कौन सा है। तो दोस्तों चार ऑप्शन दिए गए हैं, पहला है भोजन, दूसरा है मिठाई, तीसरा है सजना, चौथा है संस्कार। तो दोस्तों क्रिया जो शब्द है वो आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। सजना जो है एक क्रिया होती है, तीसरा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। तीसरा प्रश्न है चादर के बाहर पैर पसारना मुहावरे का अर्थ है। दोस्तों चार ऑप्शन दिए गए हैं, पहला है सेखी बघारना, दूसरा है अत्यधिक व्यय करना, तीसरा है खूब कमाना, चौथा है आय से अधिक व्यय करना। तो दोस्तों तीसरा ऑप्शन का जो तीसरा आंसर इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो दोस्तों चौथा ऑप्शन हो जाएगा, आय से अधिक व्यय करना। चादर के बाहर पैर पसारना मुहावरे का अर्थ है आय से अधिक व्यय करना। चौथा प्रश्न है दयालु का विलोम है। दोस्तों हिंदी ग्रामर में BSTC में जो है हिंदी का जो सिलेबस है आपको विलोम शब्द याद करने पड़ेंगे। संधि, समास और पर्यायवाची, समानार्थी शब्द, मुहावरे, लोकोक्तियाँ, वाच्य, वाक्य सब याद करने पड़ेंगे। मैं अपने चैनल पर जो है BSTC की बेहतरीन तैयारी करवा रहा हूँ, आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों की वीडियो लेके आ रहा हूँ। तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और चैनल पे ऑलरेडी मैंने BSTC 2021 rajasthan gk शिक्षण अभिरुचि की videos upload कर दिए हैं, वहां पे जाके आप बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं BSTC की वीडियो देख के। चौथा चौथा प्रश्न है दयालु का विलोम है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, पहला है अक्रूर, दूसरा है निर्दय, तीसरा है करुणानिधि, चौथा है दयावान। तो दोस्तों दयालु का जो आ, मतलब होता है वो है दया करने वाला, तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो दूसरा ऑप्शन हो जाएगा निर्दय। निर्दय का मतलब जिसमें दया नहीं होती, तो दोस्तों बी ऑप्शन आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा। पांचवा प्रश्न है मूक का विलोम है। दोस्तों पहला ऑप्शन है मौनी, दूसरा है मौन, तीसरा है वाचाल, चौथा है वाचक। दोस्तों मूक का अर्थ होता है जो चुप रहता है, और दोस्तों इसका जो विलोम शब्द होगा वो हो जाएगा वाचाल, आपका तीसरा ऑप्शन राइट ऑप्शन हो जाएगा।
छठा प्रश्न है, निम्नलिखित में से आधी रात अर्थ का द्योतक शब्द कौन सा है? मतलब आधी रात के लिए हम कौन सा शब्द प्रयुक्त कर सकते हैं? पहला ऑप्शन है सरवरी, दूसरा है निशित, तीसरा है तमिस्त्रा, चौथा है नक्तम। तो दोस्तों आधी रात के लिए जो शब्द हम प्रयुक्त कर सकते हैं वो है निशित। आपका बी ऑप्शन राइट ऑप्शन हो जाएगा, जो आपको तीन नंबर दिलाएगा। सातवां प्रश्न है, नैसर्गिक का विलोम है। दोस्तों पहला ऑप्शन है साम्यक, दूसरा है कृत्रिम, तीसरा है चमत्कार, चौथा है कोई नहीं। तो दोस्तों नैसर्गिक का जो विलोम है वो कृत्रिम हो जाएगा। आपका बी ऑप्शन एकदम राइट ऑप्शन है। दोस्तों वीडियो के एंड में जरूर बताएगा कि तीस में से कितने प्रश्न आपने सही किए ताकि आपको अपनी तैयारी का अंदाज़ा लग सके। आठवां प्रश्न है, तत्सम शब्द का चयन कीजिए। दोस्तों तत्सम शब्द वो शब्द होते हैं जो संस्कृत में प्रयुक्त किए जाते हैं, तो इसमें से आपको तत्सम शब्द सेलेक्ट करना है। पहला है पाहन, दूसरा है दांत, तीसरा है पाषाण, चौथा है इकट्ठा। तो दोस्तों तत्सम जो शब्द है वो सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, पाषाण। और दोस्तों इसका जो तद्भव शब्द होगा वो होगा पत्थर। तो दोस्तों सी ऑप्शन आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा, ये एक तत्सम शब्द है। नवा प्रश्न है, क्ष वर्ण किस वर्ग के व्यंजन है? जो अक्षय वर्ण है वो किस वर्ग के व्यंजन है? पहला है क प्लस छ, बी है क प्लस स, तीसरा है क प्लस च, चौथा है उपयुक्त सभी। तो दोस्तों स वर्ण जो है वो आपके क और स से स षटकोण वाला स से मिलकर बने होते हैं। आपका बी ऑप्शन राइट ऑप्शन हो जाएगा। दसवां प्रश्न है, कौन सा शब्द तद्भव है? पहले हमने तत्सम की बात की थी, अब तद्भव की बात कर रहे हैं, यानी कि जो हिंदी में प्रयुक्त किया जाता है, जो साधारण बोलचाल में प्रयुक्त किया जाता है। पहला ऑप्शन है नीरज, दूसरा है सरोज, तीसरा है सूरज, चौथा है उरोज। तो दोस्तों जो तद्भव शब्द होगा वो आपका सी ऑप्शन हो जाएगा, सूरज। दोस्तों ये सभी क्वेश्चन पिछले BSTC एग्जामों में पूछे गए, उन्हीं से मैं सेलेक्ट करके ये वीडियो बनाई है, तो एक एक क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट होने वाला है। ग्यारहवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द शुद्ध है? पहला है उन्नति, दूसरा है उन्नति, तीसरा है उन्नति, चौथा है उन्नति। दोस्तों ये कंफ्यूजन वाले क्वेश्चन होते हैं, लेकिन आपको बारीकी से देखना है। इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो डी हो जाएगा, उन्नति। चौथे नंबर वाला जो उन्नति लिखा है वो एकदम शुद्ध उन्नति है। बारहवां क्वेश्चन है, किस क्रमांक में खिड़की का पर्यायवाची नहीं है? दोस्तों पहला ऑप्शन है वातायन, दूसरा है गवाक्ष, तीसरा है झरोखा, चौथा है द्वार। दोस्तों इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो डी वाला ऑप्शन हो जाएगा, द्वार। ये खिड़की का पर्यायवाची नहीं है। तेरहवां प्रश्न है, चक्रपाणि शब्द में कौन सा समास है? दोस्तों पहला ऑप्शन है बहुव्रीहि समास, दूसरा है द्वंद्व समास, तीसरा है कर्मधारय समास, चौथा है तत्पुरुष समास। दोस्तों चक्रपाणि का मतलब होता है जिसका हाथ में चक्र होता है, यानी कि विष्णु। तो दोस्तों बहुव्रीहि समास आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा, पहला ऑप्शन आपका एकदम करेक्ट आंसर है। चौदहवां क्वेश्चन है, किस क्रमांक में सभी पर्यायवाची सही है? दोस्तों पहला ऑप्शन है धेनु गर महिषी, दूसरा है मंदिर बारी और गर, तीसरा है रुधिर रक्त और लहू, चौथा है हानि घाटा लाभ। दोस्तों यहाँ पे सभी को सही के बारे में पूछा है, तो दोस्तों आपका सी ऑप्शन एकदम राइट ऑप्शन हो जाएगा, जहाँ के जो है सभी एक एक दूसरे के पर्यायवाची है।
पंद्रहवा क्वेश्चन है, यदि वह नहीं पढ़ेगा तो उससे काम करना पड़ेगा, वाक्य कौन सा है? दोस्तों पहला है कर्मवाची वाक्य है, दूसरा है संयुक्त वाक्य है, तीसरा सरल वाक्य है, चौथा है मिश्र वाक्य। तो दोस्तों इसका दोस्तों इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो चौथा ऑप्शन हो जाएगा, मिश्र वाक्य एकदम आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा। दोस्तों सोलहवां क्वेश्चन है, जो दूसरों में केवल दोष ही खोजता है, इसका आंसर क्या सा होगा? दोस्तों ये एकल शब्द है जो दूसरों में केवल दोष ही खोजता है। पहला है छिद्र अन्वेषी, दूसरा है समालोचक, तीसरा है निंदक, चौथा है दोष रहित। जो दोस्तों इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ए, छिद्र अन्वेषी। जो दूसरों में हमेशा केवल दोष ही खोजता है उसे छिद्र अन्वेषी कहा जाता है। ये एकल शब्द है जो आपको याद करना है। सत्रहवां क्वेश्चन है, मित्र का समानार्थी है। पहला है अरि, दूसरा है रिपु, तीसरा है अनुचर, चौथा है सहचर। तो दोस्तों इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो चौथा ऑप्शन हो जाएगा, सहचर आपका मित्र का समानार्थी है। अठारहवां क्वेश्चन है, नीचे दिए गए शब्दों में संज्ञा शब्द कौन सा है? दोस्तों पहला ऑप्शन है मूर्ख, दूसरा है प्रातः, तीसरा है विस्तृत, चौथा है बुराई। तो दोस्तों इजी सा क्वेश्चन है, संज्ञा जो शब्द है वो चौथा ऑप्शन राइट हो जाएगा, बुराई। और बुराई में आपको मालूम हो तो भाववाचक संज्ञा है। उन्नीसवां क्वेश्चन है, जिसके समान संसार में कोई दूसरा ना हो के लिए एक शब्द है, एकल शब्द कौन सा होगा जिसके समान संसार में कोई दूसरा ना हो? पहला है नास्तिक, दूसरा है असमान, तीसरा है अद्वितीय और चौथा ऑप्शन है अब तो कोई नहीं। तो दोस्तों जिसके समान संसार में कोई दूसरा ना हो उसे अद्वितीय कहा जाता है। आपका सी ऑप्शन राइट ऑप्शन हो जाएगा। बीसवां क्वेश्चन है, अव्ययभाव समास का उदाहरण है। पहला है माखन चोर, दूसरा है आजन्म, तीसरा है माता पिता, चौथा है त्रिलोचन। तो दोस्तों पहला और सी आपके द्वंद्व समास के उदाहरण है, चौथा ऑप्शन जो है वो आपके द्विगु समास का उदाहरण है और सी जो ऑप्शन है, माफ कीजिएगा बी जो ऑप्शन है आजन्म, वो आपका अव्ययीभाव समास का उदाहरण हो जाएगा। तो आपका बी जो ऑप्शन है वो राइट ऑप्शन हो जाएगा। इक्कीसवां क्वेश्चन है, मृत्युंजय शब्द में कौन सा समास है? पहला ऑप्शन है राइट, पहला ऑप्शन है द्वंद्व समास, दूसरा है तत्पुरुष, तीसरा है बहुव्रीहि, चौथा है द्विगु। तो दोस्तों मृत्युंजय का शब्द है मृत्यु को जीतने वाला आपका बहुव्रीहि समास, एकदम राइट ऑप्शन हो जाएगा। सी जो ऑप्शन है राइट ऑप्शन हो जाएगा। दोस्तों इनको पढ़ने के लिए आपको हिंदी बेहतरीन तरीके से सीखनी पड़ेगी। हमारे चैनल पर वो बेहतरीन तरीके से पढ़ाई गई है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हिंदी को बेहतरीन तरीके से पढ़ने के बाद ही आप इनके आंसर दे सकते हैं। बाईसवां क्वेश्चन है, छी छी तुम्हारे हाथ कितने गंदे हैं वाक्य है, ये वाक्य कौन सा है? तो दोस्तों पहला है निषेधात्मक, दूसरा है विस्मयादिबोधक, तीसरा है कर्तृवाच्य, चौथा है भाववाच्य। तो दोस्तों छी छी लिखा है तो इसमें विस्मयादिबोधक वाक्य हो जाएगा, आपका बी ऑप्शन राइट ऑप्शन हो जाएगा। तेईसवां क्वेश्चन है, दंश दस युग्म का सही अर्थ युग्म है। दोस्तों ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं BSTC में। पहला है डसना और दस, दूसरा है डंक और चुभन, तीसरा है विष और दांत, चौथा है हिस्सा और रावण। तो दोस्तों इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा आपका सी ऑप्शन विष और दांत। दोस्तों इसका जो राइट ऑप्शन है सी हो जाएगा। तीन नंबर दिलाने वाला ये प्रश्न है।
तो चौबीसवां क्वेश्चन है, काली मिर्च शब्द में समास है। पहला है बहुव्रीहि समास, दूसरा है द्वंद्व समास, तीसरा है तत्पुरुष समास, चौथा है कर्मधारय समास। तो दोस्तों काली मिर्च शब्द में आपका कर्मधारय समास है, आपका डी ऑप्शन एकदम राइट ऑप्शन हो जाएगा। पच्चीसवां क्वेश्चन है, बर्बर शब्द का सही विलोम शब्द कौन सा है? पहला है सभ्य, दूसरा है बुरा, तीसरा है दुष्ट, चौथा है अत्याचारी। दोस्तों इसका राइट ऑप्शन अगर आपने अच्छे से पढ़ा है तो पहला ऑप्शन राइट हो जाएगा, बर्बर का जो विलोम शब्द है वो सभ्य हो जाएगा। छब्बीसवां क्वेश्चन है, अर्चना शब्द का सही अर्थ है। पहला है अंतर्मन से आराधना करना, दूसरा है बाह्य उपकरणों से सम्मान करना, तीसरा है सविधि भाव प्रदान सत्कार, चौथा है मत विशेष के अनुसार धर्माचार। तो दोस्तों अर्चना शब्द का जो सही अर्थ है वो सी ऑप्शन हो जाएगा, सविधि भाव प्रदान सत्कार आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, जो आपको तीन नंबर दिलाएगा। सत्ताईसवां क्वेश्चन है, नदी शब्द का पर्यायवाची नहीं है। दोस्तों पहला है सरिता, दूसरा है कलापी, तीसरा है तटिनी, चौथा है तरंगिणी। तो दोस्तों इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा बी कलापी। नदी शब्द का पर्यायवाची इसमें से कलापी शब्द नहीं है, दूसरा ऑप्शन राइट ऑप्शन है। दोस्तों अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, किस क्रमांक में अभिराम अविराम शब्द युग का सही अर्थ भेद है? अविराम और अविराम का आपको शब्द भेद ध्यान करना पड़ेगा। पहला है मनोहर या सुंदर, दूसरा है मनोहर और विस्तृत, तीसरा है स्वच्छ और उन्नत, चौथा है सुंदर और लगातार। तो दोस्तों अभिराम का मतलब होता है सुंदर और अविराम का मतलब होता है बिना रुके यानी कि लगातार। तो आपका चौथा ऑप्शन डी आपका राइट हो जाएगा, सुंदर और लगातार। उनतीसवां क्वेश्चन है, निम्न में से किस वाक्य में सकर्मक क्रिया का प्रयोग हुआ है? दोस्तों इस प्रश्नों को पढ़ने से आपको पहले आपको मालूम होना चाहिए कि सकर्मक क्रिया क्या होती है। वह क्रिया जिसमें कर्म प्रयुक्त होता है, क्रिया जो है कर्म पर आश्रित होती है, यानी कि सीधे साधे अगर हम साधारण भाषा में प्रयोग करें तो जिसमें कर्म होता है उस क्रिया को सकर्मक क्रिया कहते हैं। पहला ऑप्शन देखिए राम भूल जाता है, दूसरा है मैं जाता हूँ, तीसरा है कोयल उड़ती है, चौथा है बाबूलाल पुस्तक पढ़ता है। तो दोस्तों चौथे ऑप्शन में ही आपका कर्म दिया हुआ है, पहले तीन ऑप्शन में आपका कर्म नहीं है, तो दोस्तों चौथा ऑप्शन आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा। दोस्तों तीसवा क्वेश्चन और आखिरी क्वेश्चन है, दुखिया शब्द में प्रत्यय है। दुखिया जो शब्द है इसमें कौन सा प्रत्यय है? पहला है आ प्रत्यय, दूसरा है ई प्रत्यय, चौथा तीसरा है ईया प्रत्यय, चौथा है इमा प्रत्यय। तो दोस्तों इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो तीसरा सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। दुखिया शब्द में जो है ईया प्रत्यय प्रयुक्त होता है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारे तीस महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज समाप्त होती है। सभी जो क्वेश्चन है पिछले B S T C एग्जामों में पूछे गए, उन्हीं से मैंने ये प्रश्नों को इंक्लूड करके वीडियो बनाई है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। और दोस्तों BSTC 2021 की बेहतरीन तैयारी करने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। तो दोस्तों मिलते हैं किसी और नई वीडियो में।